कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पर एक अधभूत क्रेश दिखा अमेरिका ने हमें सो से जादा दुरलब और प्राचीन कलाकृतियां वापस लवटाई है इस खबर के सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर इन कलाकृतियों को लेकर खुब चर्चा हुई युवाओं में अपनी विरासत के प्रति गर्व का भाव दिखा भारत लवटी ये कलाकृतियां डाई हजार साल से लेकर डाई सो साल तक पुरानी है आपको यह भी जानकर खुशी होगी कि इन दुरलब चीजों का नाता देश के अलग-अलग शेत्रों से हैं यह टेरकोटा, स्टोन, मेटल और लकडी के इस्तमाल से बनाई गये हैं इन में से कुछ तो ऐसी हैं जो आपको आश्री से भर देगी आप इन्हें देखेंगे तो देखते हैं रह जाएंगे इन में ग्यारवी सतादी का एक खुब सुरत सेंड स्टोन स्कल्प्चर भी आपको देखने को मिलेगा इन्रुत्य करती हुई एक अफसरा की कलाकृती है जिसका नाता मद्दप्रदेश से है चोल युक की कई मुर्तियों भी इन में सामिल है देवी और भगवान मुर्गन की प्रतिमाय तो बारवी सतादी की है और तमिल नाडू की वैभव साली संस्क्रिती से जुड़ी है भगवान गणेश की करीब एक हजार वर्ष पुरानी कांसे की प्रतिमा भी भारत को लवटाई गई है ललितासन में बैठे उमा महेश्वर की एक मुर्ति ग्यारवी सतादी की बताई जाती है जिसमें वे दोनों नंदी परासिन है पत्थरों से बनी जेन तिर्थरकरों की दो मुर्तियां भी भारत वापिस आई है भगवान सुर्यदेव की दो प्रतिमाएं भी आप मन मोह लेंगी है इन में से एक सेंस्टोन से बनी है वापस लोटाई गई चीजों में लकडी से बना एक पैनल भी है जो समुद्र मंथन की कथा को सामने लाता है सोलवी सत्रवी सदी के इस पैनल का जुडाव दक्षिन भारत से है साथियों यहां मैंने तो बहुत कभी नाम लिये है जब की देखे तो यह लिस्ट बहुत लंबी है मैं अमरीकी सरकार का अभार करना चाहूंगा जिनोंने हमारी इस बहुमुल्य विरासत को लोटाया है 2016 और 2021 में भी जब मैंने अमेरिका की यातरा की थी तब भी कई कलाकुर्तिया भारत को लोटाई गई थी मुझे विश्वास है कि ऐसे प्रयासों से हमारी सांसकुर्तिक धरोहरों की चोरी रोकने को इस बात को लेकर के देश भर में जागरूता बढ़ेगी इससे हमारी सम्रुद्य विरासत से देश वाचों का लगाओ भी और गहरा होगा